क्या इरान के परमानू ठिकानों पर होगा हमला? क्या है इसराइल का प्लान? आपको बता दे इरान ने हाली में इसराइल के खिलाफ मिसाइल स्ट्राइक की थी इसके जवाब में इसराइल के पास इरान के परमानू ठिकानों पर हमला करने का मौका है लेकिन वो ऐसा नहीं करेगा इसकी जगह इसराइल इरान के विविन सैनर ठिकानों पर बम बरसाएगा न्यू यूर्क टाइम्स में इसे जुड़ी रिपोर्ट सामने आई है अमेरिका भी लगतार इसराइल से कहता रहा है कि वो इरान के परमानू ठिकानों पर हमला ना करें इसराइली अधिकारी सारवजने ग्रूप से कहते रहे हैं कि वो हमले का बदला लेंगे उनका कहना है कि इस बार का बदला अप्रेल में किये गए जवाबी हमले से भी घातक होगा तब इरान का S-300 मिसाइल डिफेंस सिस्टम तबाह हो गया था नियॉक टाइम्स के रिपोर्ट के मताबिक इसराइल नूकलियर साइट पर हमले की जगह साने टिकानों या फिस सिक्रेट साइटों पर हमला करेगा लेकिन अगर इसके बाद इरान जवाब देता है तो परमानू प्रोग्राम के खिलाव भी आक्शन हो सकता है रिपोर्ट के मताबिक पुर्व और वर्तमान वरिस्ट इसराइली अधिकारों ने माना कि इसराइल इरान के परमानू प्रोग्राम को गंभी नुक्सान पोचा सकता है लेकिन इस बात को लेकर सवाल उठ रहेगी क्या इसराहील का हमला इरान के परमानू कारेकरम को बाध़ित करने के लिए परयाप्त होगा या फिर इसकी जगा इरान अलर्ट हो जाएगा और परमानू हतियार बनाने में τηजी लाएगा बताया जा रहा है कि इरान की परमानू फैसिलिटी पर हमला करना 50 वर्षों में एक पर आने वाला मौका हो सकता है लेकिर इसराइल के यूद का लक्षे नहीं है 16 साल यूद में उतरे इसराइल का लक्षे हमास को हराना और उतरी इसराइली लोगों को लेबनान की सीमा के पास वापस भेजना है इसराइल नहीं चाहेगा कि वो इसकी जगा एक छेतरे यूद में कुछ जाए और वो भी इरान के साथ तमाम खबरों के लिए हमाई टानल को सब्सक्राइब करें